Hello friends, welcome to my channel WiFi study 3.0। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लिया है नागरिकता संशोधन बिल, यानी C a b के बारे में आपने सुना होगा, यानी Citizenship amendment Bill के बारे में। तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने लिया है और ये सभी क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा बिना स्किप किए हुए। दोस्तों मैं हमेशा इस चैनल पे GK GS जनरल अवेयरनेस और मंथली current affair के videos भी अपलोड करता रहता हूँ। उसके लिए चैनल को जरूर से subscribe कर लीजिएगा ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो अपलोड करें वो सीधे आप तक पहुँचे। तो आइए देख लेते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। और इन सभी क्वेश्चंस का जो भी PDF है लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इधर रखा है, आप वहां से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, किस दिन संसद के द्वारा नागरिकता संशोधन विधेयक को मंजूरी दी गई है? तो आपको बताना है, अभी करंट का ये क्वेश्चन है। तो किस दिन संसद के द्वारा नागरिकता संशोधन विधेयक को मंजूरी दी गई है? अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर मालूम हो तो आप हमें कमेंट में उसका आंसर दे सकते हैं। आइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर देख लेते हैं। तो किस दिन संसद के द्वारा नागरिकता संशोधन विधेयक को मंजूरी दी गई है? बात करें अगर लोकसभा की, तो लोकसभा को 9 दिसंबर को पारित हुआ है, पास किया गया है। तो 9 दिसंबर को लोकसभा से मंजूरी मिली है। और राज्यसभा की बात करें तो 11 दिसंबर को। तो ये दोनों बातें याद रखनी है आपको, 9 दिसंबर को लोकसभा से और राज्यसभा से 11 दिसंबर को। तो ये दोनों बातें याद रखनी है आपको। Citizenship amendment Bill ये पास हुआ है 9 दिसंबर और 11 दिसंबर को लोकसभा और राज्यसभा से। बात करें और लोकसभा का किस अनुच्छेद में उल्लेख है, तो याद रखना है आपको अनुच्छेद 81 में लोकसभा का उल्लेख है और अनुच्छेद 80 में राज्यसभा का उल्लेख है। तो ये सभी के सभी बातें आपको याद रखनी है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम अवैध प्रवासियों को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने से प्रतिबंधित करता है? तो ये बताना है आपको। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नागरिकता अधिनियम 1955, यानी कि नागरिकता अधिनियम 1955। तो क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, ध्यान से देखिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम अवैध प्रवासियों के लिए, यहाँ पे ये टर्म जरूर से याद रखना है आपको, तो अवैध प्रवासियों को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के करने से प्रतिबंधित करता है, तो नागरिकता उन्नीस सौ नागरिकता अधिनियम 1955। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन विधेयक लोकसभा में किसके द्वारा पारित किया गया? तो यह सभी को मालूम है, अभी करंट का सभी क्वेश्चन है। तो नागरिकता संशोधन विधेयक लोकसभा में किसके द्वारा पारित किया गया? तो याद रखना है आपको अमित शाह के द्वारा। ये वर्तमान में होम मिनिस्टर है, यानी कि गृह मंत्री हैं, तो ये जरूर से याद रखना है आपको। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हालिया संशोधन विधेयक किन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता देने का फैसला किया गया है?
तो किन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता देने का फैसला किया गया है? तो याद रखना है आपको ए बी पी याद रखना है आपको, ए बी और पी, यानी कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान। तो ये तीनों देखो देशों के जो अल्पसंख्यक है, छह धर्म के लोग उसमें आते हैं अल्पसंख्यक में। याद रखना है आपको, मुस्लिम नहीं है, मुस्लिम इसमें शामिल नहीं है। पहले नंबर पे आते हैं हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाई। ये छः के छः जो लोग हैं अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के, इसमें मुस्लिम शामिल नहीं है। तो ये जो अल्पसंख्यक है उनको नागरिकता देने का फैसला किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। याद रखना है आपको ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और एबीपी याद रखना है आपको अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन विधेयक के अंतर्गत कुल कितने अल्पसंख्यक समुदाय को नागरिकता दी जाएगी? तो मैंने अभी आपको बताया ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। छह लोगों का मैंने अभी आपको नाम बताया, जिनमें से हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, ईसाई और पारसी आते हैं। तो ये जरूर से याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सिक्स या सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा छः लोगों को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, C a b के अंतर्गत नागरिकता देने जाने की 11 वर्ष की शर्त को घटाकर कितने वर्ष करने का प्रावधान किया गया है? तो ये जो नया नियम पारित हुआ है C a b में, यानी कि Citizenship amendment Bill में के अंतर्गत नागरिकता देने देने जाने की 11 वर्ष की जो शर्त थी पहले, उसको घटाकर कितना वर्ष करने का प्रावधान किया गया प्रावधान किया गया है? तो पाँच वर्ष याद रखना है आपको। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये जरूर से याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों मैं हमेशा इस चैनल पे GK GS जनरल अवेयरनेस और मंथली CURRENT AFFAIRS के videos भी अपलोड करता रहता हूं, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगली वीडियो का अपडेट पाने के लिए, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। नागरिकता संशोधन विधेयक के अंतर्गत किस अनुच्छेद के उल्लंघन की बात कही जा रही है? तो किस अनुच्छेद के उल्लंघन की बात की जा रही है C a b के अंतर्गत? तो याद रखना है आपको ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आर्टिकल, आर्टिकल 14 में याद रखना है आपको। और इसके अनुसार विधि के ये क्या कहता है, आर्टिकल 14 याद रखना है आपको। अनुच्छेद 14 क्या कहता है, विधि के समक्ष समानता। और ये कहाँ से लिया गया है, तो ये ब्रिटेन से लिया गया है, तो ये जरूर से याद रखना है आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन विधेयक के अंतर्गत लोकसभा में कुल कितने वोट पड़े? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और करंट का ये क्वेश्चन है। नागरिकता संशोधन विधेयक के अंतर्गत यहाँ पे मैं पूछा हूँ लोकसभा में, ये जरूर से याद रखना है आपको। अभी मैंने राज्यसभा की बात नहीं करा है।
लोकसभा में कुल कितने वोट पड़े? तो याद रखिएगा कुल कुल मैंने पूछा है कुल कितने वोट पड़े, तो तीन सौ इक्यानवे कुल वोट पड़े हैं, याद रखना है आपको, जिसमें से पक्ष में पड़े हैं तीन सौ ग्यारह वोट पक्ष में पड़े हैं और विपक्ष में जो पड़े हैं अस्सी वोट, याद रखना है आपको, विपक्ष में अस्सी वोट पड़े हैं। तो ये जरूर से याद रखना है आपको, नागरिकता संशोधन विधेयक के अंतर्गत लोकसभा में कुल कितने वोट पड़े, अगर आपसे ये पूछा जाए तो तीन सौ इक्यानवे, पक्ष में पड़े हैं तीन सौ ग्यारह और विपक्ष में पड़े हैं अस्सी। तो ये तीनों की तीनों बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन विधेयक के अंतर्गत राज्यसभा में कुल कितने वोट पड़े? तो यहाँ पे राज्यसभा की बात हो रही है, पिछले क्वेश्चन में मैंने लोकसभा की बात करा था, तो राज्यसभा में कुल कितने वोट पड़े थे याद रखना है आपको, दो सौ बीस कुल मिला के वोट पड़े हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करें पक्ष में कितने वोट पड़े थे, तो पक्ष में पूरे एक सौ पच्चीस वोट पड़े हैं, याद रखना है आपको, पक्ष में कुल मिला के एक सौ पच्चीस वोट पड़े हैं, जैसा कि आप ऑप्शन में देख पा रहे होंगे, ये पक्ष में पड़े हैं और विपक्ष में पचानवे पड़े हैं। ये हम राज्यसभा की बात कर रहे हैं, ठीक है, और कुल पूछा जाए तो कुल दो सौ बीस पड़े हैं। तो ये ज़रूर से ज़रूर सभी के सभी बातों को आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन पहली बार कब लाया गया था? तो कब लाया गया था? नाइनटीन फिफ्टी फाइव में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये इसका, इस क्वेश्चन को मैंने पहले क्वेश्चन में डिस्कस किया था। तो नागरिकता संशोधन पहली बार कब लाया गया था? उन्नीस सौ पचपन में, यानी नाइनटीन फिफ्टी फाइव में। तो ये याद रखना है आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन विधेयक के अंतर्गत किस तारीख से पहले आए लोगों को आयोजित की जाएगी? तो ये जरूर से याद रखना है आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस तारीख से पहले आए लोगों को आयोजित की जाएगी नागरिकता संशोधन विधेयक के अंतर्गत, C a b के अंतर्गत? तो याद रखना है आपको इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये जरूर से याद रखिएगा। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, नागरिकता संशोधन विधेयक के अंतर्गत किस तारीख से आ, पहले आए लोगों को आयोजित की जाएगी? तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह से पहले वाले जो लोग हैं उनको ये आयोजित किया जाएगा, उनके अंतर्गत ये आएंगे। तो ये जरूर से याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे है? याद रखना है आपको, संविधान संशोधन से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में ये प्रावधान दिया गया है कि संविधान संशोधन, संविधान में संशोधन जरूरत पड़ने पर किया जा सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नागरिकता से संबंधित कानून बनाने का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? तो नागरिकता से संबंधित कानून बनाने का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? अनुच्छेद ग्यारह। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये जरूर से याद रखना है आपको, आर्टिकल इलेवन में ये कानून अधिकार दिया गया है नागरिकता से संबंधित कानून बनाने का। तो आर्टिकल इलेवन यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए।
तो भारत में संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है? दक्षिण अफ्रीका से। संविधान संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली गई है, तो ये जरूर से याद रखना है आपको। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भा-, भारत में संविधान संशोधन कितने तरीके से किया जा सकता है? तो याद रखिएगा, भारत में संविधान संशोधन कितने तरीके से किया जा सकता है? तीन तरीके से। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि किस आर्टिकल यानी किस अनुच्छेद के तहत संविधान संशोधन का अधिकार दिया गया है, प्रावधान दिया गया है, तो अभी मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया अनुच्छेद 368 में, तो ये जरूर से याद रखनी है आपको। और ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपबंध संसद के साधारण बहुमत से पास किया जा सकता है? तो निम्न में से कौन सा उपबंध संसद के साधारण बहुमत से पास किया जा सकता है? मूल अधिकार। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो ये जरूर से याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस मामले में विशेष बहुमत का इस्तेमाल किया जा सकता है? ऑप्शन दिया हुआ है उपराष्ट्रपति का निष्कासन, दूसरा ऑप्शन है अध्यक्ष और लोकसभा उपाध्यक्ष को हटाना, नागरिकता का अधिकार और समापन, विधान परिषद के अध्यक्ष या उपसभापति को हटाना। तो यहाँ पे याद रखना है आपको ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, विधान परिषद के अध्यक्ष का अध्यक्ष या उपसभापति को हटाना। निम्न में से किस मामले में विशेष बहुमत का इस्तेमाल किया जाता है? तो विधान परिषद के अध्यक्ष या उपसभापति को हटाना। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जरूर से याद रखिएगा, विधान परिषद के अध्यक्ष या फिर उपसभापति को हटाना विशेष बहुमत का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन विधेयक निम्नलिखित में से किस क्रम का संशोधन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को subscribe कर लीजिएगा अगली वीडियो का अपडेट पाने के लिए। क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन विधेयक निम्नलिखित में से किस क्रम का संशोधन है? तो ये एक सौ छब्बीसवां संशोधन है, याद रखना है आपको। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी का सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा और एक बार रिपीट जरूर से कर लीजिएगा सभी क्वेश्चंस को, ताकि आपको सभी क्वेश्चन बेहतर ढंग से याद हो जाए। तो नागरिकता संशोधन विधेयक निम्नलिखित में से किस क्रम का संशोधन है? तो एक सौ छब्बीसवां संशोधन है, ठीक है। और सबसे लास्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको हमें कमेंट में देना है, इथेनॉल से चलने वाली भारत की पहली बाइक किसने लॉन्च किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर आपको हमें कमेंट में देना है। इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को मैंने पिछली वीडियो में डिस्कस किया है, जिसने हमारी पिछली वीडियो देखी होगी उसको मालूम होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। ऑप्शन दिया हुआ है मारुति, टीवीएस, हीरो और होंडा। तो एथेनॉल से बात किया गया है, इथेनॉल से चलने वाली भारत की पहली बाइक किसने लॉन्च किया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक।